स्टूडन्ट और टीचर का अफेर है यह दोनों विकेंड पर जरा भाहर जाते है पर वहाँ उन्हें कोई ब्लैकमेल कर रहा है इनका विकेंड एक सर्वाइवल का गेम बन जाता है इसी इंटरस्टिंग स्टोरी के साथ हमारी आज की मूवी आती है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको एन अफेर टो डाय फॉर यह 2019 की थ्रीलर मिस्ट्री मूवी एक्सलिबेन करने वाला हूँ इसके लास में जो ट्विस्ट आता है यह बहुत ही अनेक्सपेक्टेड है यह पूरी मूवी ट्विस्ट आन टर्न से भरी हुई है आज की वीडियो में हम एक गीववे करने वाले हैं जो स्पॉनसर किया है कैश करो एप ने अर जगा सेल चल रहा है Amazon की Great Indian Festival, Flipkart का Bill Billion Days, मिंत्रा एजो की सेल पर कैश करो की ओरेंज बटन से आप इन सेल्स की डिसकाउंट पर कमा सकते हो और भी एक्स्ट्रा कैश पैक अगर आप भी डारेक्ली वेबसेट पर जाकर शॉपिंग करते हैं तो कैश करो की अड़र डाल लो इसी वीडियो में गीववे की भी डिटेल्स में देने वाला हो तो ध्यान से देखिएगा बीना किसी देरी के इसे एक्स्ट्राइन करना स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन क्यारेक्ट है जिसका नामे हॉली एक कार में एक विकेंड के लिए एक होटेल तक जा रही होती है हौली एक डॉक्टर है जो उनिविर्सिटी में पढ़ा थी है इसका एक स्टूडन के साथ अफेर हो गया था जिसका नाम है एवरेट एवरेट से ही विकेंड बर मिलने के लिए इस होटेल तक वो जा रही है जब वो कार में है तभी उसे उसके हस्बंड का कॉल आता है उसके हस्बंड को उसने बताया था कि एक कॉन्फरेंस है जिसे वो अटेंड कर रही है उसके हस्बंड को एक सस्पिशेस लगता है कि हॉली को बार बार कॉन्फरेंस के लिए जाना पड़ता है Holly की husband का नाम Russell है इन दोनों को एक बेटी भी है जो आप college में पढ़ती है ये सब information जब Holly को उसके husband का यानि कि Russell का call आया था तब हमें मिल जाती है इसके बाद Holly होटेल तक पहुचती है होटेल का वेटर जिसका नाम है Dave ये Holly को उसका सामान रूम तक ले जाने के लिए help करता है reception से डियो को पता चला है कि Holly की marriage anniversary है इसलिए वो है celebrate करने के लिए इस hotel में आई हुई है Holly ने एवरेट के साथ सेफ रहने के लिए ये एक cover story बनाई थी Dave Holly से बात करने लगता है और कहता है कि मेरी भी शादी को अब दो साल हो चुके है Holly उसे congratulations करती है Dave Holly से बुचता है कि आपके शादी को कितने साल हुए है Holly कहती है कि आप 21 years हो चुके है Dave ये सुनकर impressed होता है वो Holly से अपनी wife को खुश रखने के लिए एक advice मांगता है Holly कहती है कि आपनी wife को जड़ा space देना तुम अगर एक दो दिनों के लिए कही बाहर जाते हो तो इससे बहार बढ़ जाता है कभी भी wife को अपने आप से कोई अलग मत समझना और हमेशा कोई जगड़ा वेगड़ा हुआ तो इसे full ले कर जाना डेव को एक advice बहात अच्छी लगती है डेव हॉली को उसका रूमवेगरा दिखाता है और इसके बाद वहाँ से चला जाता है हॉली देखती है कि डेवल वार वाइन पड़ी हुई है उसके बाद एक letter पड़ा है इस letter में Everett ने हॉली के लिए message छड़ा है इसमें लिखा है कि बात लो अपने eyes close करो और उसके बाद सींग के पास जो envelope है इससे open करना मैं जल्दी तुम्हारे पास आ जाऊंगा हॉली फिर ऐसा ही करती है उसका बात enjoy करती है जब वो second letter खोलती है तो उसके लिए कुछ चीज़े है जो उससे पहननी है यहाँ पर एक blindfold है और handcuffs है इस letter में लिखा हुआ है कि तीन बार knock करकर मैं अंदर आऊंगा हॉली यह blindfold पहनती है और अपने handcuffs करती है इसके बाद वो एवरेट का wait कर रही है थोड़ी दिर में डोर पर तीन knocks आते है कोई अंदर आता है पर हॉली अभी भी उससे देखनी पा रही है हॉली बोलती है क्या तुम एवरेट हो जो कोई भी आया है वो कुछ भी बोलता नहीं डारेगली हॉली के पास आकर उसके साथ intimate हो जाता है वोड़ा टाइम गुजर जाने के बाद पर पट्टी है उसके हाथ भी बंदे हुए है जो आद में हॉली के साथ फोस्पुली intimate हो रहा था यो हॉली का हस्बंडी था जिसका नाम है रसल रसल फिर एवरेट के पास आता है उसे कहता है कि अब तुम्हें जूट बोलना है कुछ भी हो जाए हॉली इस रूम से बाहर नहीं निकलनी चाहिए वरना बहुत बुरा होगा तुम्हारी वाइफ और तुम्हारी डॉटर्टर्स इन सब को मैंने किड्नैप कर लिया है अगर हॉली ने कुछ भी mistake की तो मैं उन्हें मार दूँगा रसल एवरेट को एक फोन दे कर जाता है अगली instructions वो फोन पर ही देने वाला है एवरेट को free करकर रसल वहाँ से चला जाता है एवरेट फिर हॉली के पास आता है उसका blindfold वेगर निकालता है तो हॉली उस पर बहुत ही चेड़ी हुई है हॉली के थी कि मेरे साथ तुम ऐसा कैसे कर सकते हो यह जो तुमने आज किया है यह बहुत ही गलत किया है अब तुरंध हॉली यहाँ से चली चाना चाती है पर एवरेट उसे रोक लेता है एवरेट उसे बोलता है कि place ऐसे मत जाओ मुझे पता नहीं था कि मैं क्या कर रहा था उसे गिड़गडा कर रोकने के लिए मना लेता है हॉली ज़रा शान दोती है और उसके बाद एवरेट को रसल का कॉल आता है एवरेट रसल से कहता है कि आप मेरे साथ इसा क्यों कर रहे हो आप हमें इसे रोक कर नहीं रख सकते रसल कहता है कि तुमने मेरी family को hurt कर दिया है मैं तुम्हें जैसे बोल रहा हूं वैसे हिर तुमें सब कुछ करना है वरना तुम्हारी family को एक एक करकर में मार डालूंगा रसल फीर एवरेट को उसकी wife की भी चीक सुनाता है उसकी wife help के लिए गिड़ गिड़ा रही है Everett बहुत ही डर जाता है Russell Everett को कहता है तुम्हें जो करना है वो तुम कर सकते हो सिर्फ तुम्हें इस room से बाहर नहीं जाना है अगर तुमने police को call करने कोशिश की तुम्हें पता है कि क्या होगा इस call से हमें ये भी पता चलता है कि Russell को Holly और Everett के बारे में उनके bank account statement से पता चला था ये long weekends पर जाते है तो ये बहुत ही expensive है Holly living room में है और थोड़ी अफशान तो चुके है Everett उसके पास जाता है Holly उसे पुछती है कि ऐसा तुमने आज क्यों किया Everett कहता है कि मुझे लगा कि वो तुमें पसन आएका तुमने last weekend पर कहा था कि हमें कुछ new try करना चाहिए Holly कहती है कि ऐसा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए था Everett उसे फिर से sorry कहता है अब फिर से ऐसा हो नहीं करने वाला ये दोनों बात कर रहे थे तब होटेल का स्टाप उनके डोर पर नौक करता है Everett जब देखने के लिए जाता है तो स्टाप उसे कंप्लेंट करता है तो कहता है कि तुम्हारे neighbors के बहुत सारी कंप्लेंट्स आ रही थे Everett और Hawley ये दोनों बहुत ही आवाज कर रहे थे Everett उन्हें स्वारी कहिकर ये फिर से नहीं होगा ये उन्हें अशुर करता है जब Everett होटेल के स्टाप से बात कर रहा था तब ही Hawley को एक कॉल आया ये कॉल रसल का था रसल ने उसे पूछा कि तुम कहा हो Hawley ने फिर से उसे जूट कहा रसल ने अब Hawley का जूट पकड़ लिया उसने कहा कि मुझे पता है Everett के बारे में Hawley ने डिनाइ करने की कोशिश की पर वो कर नहीं पाई रसल बोला कि तुम बहुती स्टूपीड हो तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे साथ Everett का ये फर्स्ट अफेर था Everett ने बहुत सारी लड़कियों के साथ देखिया है उसके बाद वो लड़किया भी गायब हुई थी रसल हॉली को इंस्ट्रक्शन देता है कि हॉली को मोबाईल ले ले इसके बाद Everett हॉली के पास आता है उससे कहता है कि मैं अब तुम्हें मसाज देने वाला हूँ मसाज टेबल के पास हॉली का फोन वो ले लेता है हॉली फोन देने के लिए मना करती है पर Everett कहता है कि मसाज का अगर तुम्हें फूल एक्सप्रियंस चाहिए होगा तो तुम फोन में एंगेज नहीं रह सकती है Holly फिर मसाज टेबल पर जड़ा रिलाक्स होती है इस विकेंड के लिए जिस होटेल में वाया है यह होटेल Everett में बुक किया था Holly को question आता है और वो Everett से पूछती है कि तुमने इस होटेल को afford कैसे किया अगर आपको इस तरह की अच्छी lifestyle जिनी है तो आपको saving करनी पड़ती है saving का एक अच्छा तरीका और हमारे giveaway इसके बारे में मैं आपको information बताता हूँ description box में cash करो app का link दिया हुआ है अभी जाकर उस link पर click करो और simply app download करो मेरी दियू हुई link से आपको 25 रूपीज cashback मिलेगा इस 25 रूपीज के अलावा हम 5 विनर चुनेंगे इस 5 विनर इसको Amazon का gift voucher मिलेगा जिसकी worth होगी 200 रूपीज each ये कैसे करना है ये मैं आपको बताता हूँ अकाउट ओपन करकर को भी website select करो जैसे अब मैं Amazon select कर रहा हूँ फिर orange butter पर tap करो इससे आप सीधा website पर पहुच आएंगे जैसे आप usually shopping करते हो वैसे आपको करनी है payment करने के बाद cash करो app में my earning section में आप अपना cashback चेक कर सकते हो जब आपका cashback confirm हो जाएगा तो directly bank में भी transfer कर सकते हो या Amazon gift voucher में convert कर सकते हो cash करो app से Amazon जैसे 1500 प्लस website से आप shopping कर सकते हो अभी sale के time पर अगर आप cash करो app से shopping करते हो तो extra cashback मिलेगा ही और इसके साथ आप जी सकते हैं 3 लाग तक bumper price अभी description की link से cash करो app अपना account बना और कोई भी transaction करो मेरी link से sign up करने के बाद purchase करकर आपको 25 रुपीज एक्स्टा cashback भी मिलेगा हमारे giveaway के rules बहुत ही simple है इस वीडियो को like करें और चैनल को subscribe कर दीजे description की link से cash करो app डाउनलोड करो और कोई भी purchase करो हमारे पाच winners को Amazon का gift voucher मेलेगा जिसकी worth 200 rupees each होगी तो डाउनलोड cash करो from description now फिर से हमारे वीडियो की तरफ हम मूठते है एवरेट कहता है केरफूल रहे कर मैंने सब transaction नेगरा की है तो मैं वरी करने कि कोई भी जरूरत नहीं है किसी को भी हमारे बारे में नहीं पता चलेगा मसाच करते हैं एवरेट हॉली से पूछता है तुम्हारा husband क्या करता है एवरेट और हॉली के कुछ rules थे अपने husband और wife के बारे में कोई भी पूछने नहीं वाला अब ए rule वो break कर रहे है हॉली एवरेट को कुछ भी नहीं बताती है एवरेट पुछता है कि उसने तुम्हें कॉल क्यों किया था हॉली कहती है कि मैं कैसे हूँ यह सिर्वो चेक कर रहा था मसाच हो जाने के बाद हॉली शावर लेना चाहती है उसे अभी अभी मालूम पड़ा है यह वरेट डेंजरेस है तो चालागी से अपना फोन उठाना जाती है पर एवरेट उसे रोक लेता है उसे कहता है कि तुम आराम से शावर लो उसके बाद में तुम्हें तुम्हें तुम्हारा फोन दूँगा हॉली शावर में जाने का बहाना करकर अपनी बेड्रूम की खिड़के से बाहर आवाज लगाती है उसे कोई हेल्प कर सके इसके लिए उसके लिए चिलाने लगती है एवरेट उसे सुनने पाता पर एवरेट को रसल का मैसेज आता है कहता है कि हॉली कुछ अजीब कर रही है अगर फिरसे हॉली ने कुछ मिusting की तो उसकी वाइफ को मार डालेगा एवरेट डर जाता है और हॉली के बेड्रूम तकाता है हॉली ने बेड्रूम को बन कर दिया है एवरेट दर्वाज़े को तोड़ता है पर हॉली चाला की इसे है से शावर में आ चुकी है, वो अब Holly पर विलिव नहीं कर सकता, वो Holly से कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ शावर करूंगा, फिर से वो Holly से बुछता है, तुम्हारा husband करता क्या है, वो गेसस लेने लग जाता है, वो पहले कहता है कि तुम्हारा husband cop होगा, security में होगा, पर उसके पात हॉली उसे कहते हैं कि उसका हस्बंड सर्विल्यंस में है, बुलिस के लिए वो सर्विल्यंस करता है, एवरेट को इस वर बहुत ही गुस्सा आता है, वो कहता है कि इतने दिनों से हमारा अफेर है और तुमने मुझे कुछ भी बताया नहीं, तुम्हारा हस्बंड हमारे बहुत ही डिंजरस हो सकता है, हॉली कहती है कि उसका डेस्डॉप है, वो कुछ भी नहीं कर सकता, एवरेट कहता है कि तुम्हें कुछ भी आइड़ा नहीं है, गुस्से में ही शावर से बाहर निकलता है, लिंग रूम में आकर क्या कहीं माइक्रोफोन या कैमेरास हाइड क क्यों है यह सर्च ओ करता है उसे पता है कि रसल उसे देख सकता है पर उसे कुछ भी नहीं मिलता इसके बाद एवरेट को फोन पर इंस्ट्रक्शन मिलती है कि गोली लोग और हॉली के ड्रिंग में मिला दो इस ड्रिंग की वज़े से हॉली को नीद आ जाएगी हॉली फिर आएग में सिलीपिंग बिल्स है हॉली को स्लीपिंग का प्रावलम था इसवज़े से उसके पास ही है उसे घुड़ी लासकते है उसे ही आईडिया आता है कि रट के ड्रिंग में योग गोलिया मिला व सकती है हॉली बाहर आने के बाद एवरेट उसे वाइन के लिए पुच में यह दोनों ड्रिंक करने ही वाले थे तब इनकी डोर की रिंग बचती है वेटर जिसका नाम है डेव यह इनके लिए डिनर लेकर आया हुआ है हॉली ने वेटर से कहा था कि उनके मैरेज को 21 इयर्स हो चुके है एवरेट के एज बहुत ही कम है तो वेटर को एजिब लगता है जब वेटर वहां से जा रहा होता है तो हॉली खुद उसे टीप देती है टीप की नोट पर लिखा हुआ था कि उसे हल्प चाहिए एवरेट बहुत ही डेंजरस है इसके बाद बीना वाइन पिये हॉली और एवरेट डिनर के लिए बैठते है इस डिनर के लिए स्टेक है और ये डिनर भी रसल नहीं भीज़वाया था हॉली को लगता है कि एवरेट ने ओर्डर किया है और पुछती कि तुमने ये क्या मंगवाया एवरेट कहता है कि मैंने शेफ स्पेशल मंगवाया था तुम्हें तो न्यू चीज़े एक्सप्रिमेंट करना अच्छा लगता ह तुम तो इसे ट्राय करी सकती हो एवरेट हॉली और उसके रिलेशन के बारे में बोल रहा था इन दोनों में अफेर हुआ तो एवरेट हॉली को ही बलेम करता है हॉली कहती है कि स्टार्ट तो तुमने ही किया था तुम फेल हो रहे थे तो एक्स्ट्रा क्रेट के लिए तु मज़ा आ रहा था यह डिनर खतम होता है तो एवरेट की मोबाइल और मैसेज आता है इस मैसेज में हॉली ने जो वेटर को नोट दी थी यहीं नोट है इसमें लिका हुआ है कि तुम केरफुल नहीं थे अब तुमारी वाइफ को भुगतना पड़ेगा डॉर पर नौक आती है एवरेट की वाइफ का रिंग फिंगर कट करकर वहार रखा हुआ है एवरेट ये देखकर बहुत डिस्टब हो जाता है वो सुन होकर एक जगा पर बैठता है हौली ये देखकर उसके पास जाती है और उसे वाइन पिलाती है उसकी हेर बिन एक शार्प ऑबजिक की तरह है ये पिन लेकर वो एवरेट की गले पर लगाती है और मुझे अब सच सच बता कि चल क्या रहा है मुझे सब कुछ बता और मैं यहाँ से चली जाओंगी और तुम मुझे कुछ भी नहीं करो गया क्योंकि तुमने मुझे असौल्ट किया है मैं अगर पुलिस के पास पर अब वाइन का नशा उसे आता है वो बेहोश होकर गिर जाता है थोड़ी दिर में हॉली भी बेहोश होती है क्योंकि उसने भी वाइन पी थी है जब एवरेट उटता है तब उसके हाथ में एक सिरींच है उसे के रूम में रसल एक चेर में हर ठोकर पड़ा हुआ है जब एवरेट हॉली को हैंडकप से चुड़वा कर बेडरूम में लेकर आता है। हॉली रसल को देख कर होने लग जाती है। रसल के हाथ में एक नोट है जो हॉली देख लेती है। ये नोट हो छुपके सरक लेती है। रसल की टंग ही काट ली गई है तो कुछ भी बात नहीं कर सकता। रसल बहुत ही हर्ट है तो थोड़ी देर में उसकी डेथ हो जाती है। इसके बाद एवरेट के मोबाइल पर कॉल आता है। एवरेट स्पिकर पर कॉल लगाता है। इस call में आदमें कहता है कि यह message तुम दोनों के लिए है, तुमने affair करकर दो families को hurt किया है, अब इनको choice देता है, वो गहता है कि कल सुभा तुमारे room से सिर्फ एक आदमें बाहर निकलेगा, अब तुम दोनों को decide करना है कि यह कौन होगा, यानि कि इन दोनों को कह रहा है कि एक दुसरे को मार डाले, अगर इन दोनों ने ऐसा नहीं किया, तो Holly की daughter को और Everett की family को मार डालेगा, यह उन्हें वो ध्यमकी देता है, इन दोनों को समझ में नहीं आता कि उन्हें क्या करना चाहिए, Everett living room में आकर एक knife निकालता है, रसल के हाद में जो note थी, जब वो Holly पढ़ रहता है, वह रहता है कि बहुत सारी noise complaint आ रही थी, होटल की staff कहते है कि जो waiter आपके पास आया था, वो missing है, हम सब जगा inquiry कर रहे हैं, पर last time आपके रूम तक वो आया हुआ था, इसी रूम से उन्हें बहुत सारी noise complaint भी आई हुई है, Everett उन्हें कहता है कि हमें dinner serve करकर वो waiter च से कहता है, यह जो सब हो रहा है, यह perfectly planned है, तुमारा husband और कोई उसके साथ मिलकर हमारे साथ यह कर रहा है, हम दोनों के family danger में है, तो हमें मिलकर काम करना चाहिए, Holly इस पर believe नहीं करती, तो Everett कहता है, मेरी wife का finger निकालकर उन्होंने मुझे send किया था, यह finger Holly देखती है, Holly अभ अचा future है, Holly उसे दूर रहने के लिए कहती है, पर Everett रूक ने रहा, उसके ज़्यादा ही पास आजाता है, तो Holly चाकू चला देती है, मरते मरते Everett कहता है, कि हम दोनों कभी भी एक कपल नहीं बन सकते थे, क्या तुम मेरा हाथ पकड़ोगी, Holly भी उसे सहारा देती है, Everett को इस कॉल पर कहा जाता है, कि अब तुम freedom के लिए एकी step दूर हो, तुम्हारे पास जो भी सब phone से, microwave में डाल कर उन्हें जला दो, इसके बाद मुझे मिलने के लिए, room 302 में आओ, ये सिर्फ तुम कर दो, और तुमारे room में जो भी सब bodies पड़ी हुई है, ये सब हम देख ले तुम पर कोई भी शक नहीं करेगा, Holly को जैसे कहा गया था, ये सब वो करती है, और फिर room में आती है, इस room में आकर उसे Everett की wife मिलती है, जो बंदी हुई है, Holly कहती है कि मैं हट नहीं करने वाली, Everett की wife कहती है, कि Everett कहा है, Holly कहती है कि अब मैं पुलिस को call करती हूँ, इसी room जिसमें देख सकती है, कि Russell नहीं सब cameras विकरा fit किये थे, और भी आगे देखती है, तो Russell के साथ Everett की wife भी थी, जिसको अभी-अभी Holly ने free किया है, आज जो भी Holly और Everett के साथ हुआ है, ये सब Russell और Everett की wife ने मिलकर प्लान किया था, Everett की wife फिर Holly के पास आती है, वह गहती है, कि दोनों तुम्हें punish करना चाहते थे, उसे convince करना ज्यादा difficult नहीं था, इसके बाद Holly के पास जो card है, ये Everett की wife चीन लेती है, इसे तोड़कर toilet में डाल देती है, Everett की wife और Holly ये दोना एक दूसरे से जगड़ती है, इसी जगड़े में गुस्से में Holly Everett की wife को मार डालती है, इ इस blackmail का एगी proof था, और वो था Everett का phone, Holly को Everett की wife ने कहा, कि अगर उसे बसना है, तो Everett के phone को, वो microwave कर दे, phone एक सबूत था, और दूसरा था Russell का Holly को दिया हुआ एक card, एक card Everett की wife ने Holly से चीन लिया, और उसे तोड़ दिया, अब Holly के पास कुछ भी real evidence नहीं है, वो कुछ भी prove देखने से तो यही लगेगा, कि उसने Everett, उसकी wife और Russell को मार डाला, Holly अब पुरी तरीके से frame हो चुकी है, Holly और Everett की वज़े से उन दोनों की families बरबात हो गए, Everett के बारे में उसकी wife को पता चला था, वो Everett और Holly से इन दोनों से बदला लेना चाथी थी, उसने फिर Russell को contact किय Holly और Everett को torture करने वाले थे, starting में इनका plan बहुत ही अच्छे से चला, मुवे की बीच में हमने देखा कि Russell को ही torture किया गया और उसकी death हो गए, Lydia Holly और Everett को मार देना चाहती थी, शायद रसल को अच्छा नहीं लगा और इन दोनों में fight हुई, Lydia ने रसल को भी drug करकर उसे मार डाल आपको लग सकता है कि Holly और Everett को तो एक आदमी की आवाज में call आ रही थी, Everett की wife के पास पुरा setup था, वो है simulation करकर उन से बात कर रही थी, उसने जैसा plan किया था, Holly और Everett इन दोनों में से एक दूसरे को मार डालेगा, वैसे हुआ, लास में Everett की wife ने सब को सबुत मीटा दिय Everett की wife मर गए, पर वो हमेशा से बदला लेना चाहती थी, तो लेकर गई है, अब Holly पूरी जिन्द की जेल में ही बिताएगी, इसी तरह से हमारी movie इंड हो जाती है, एक गलत चीज का अंद भी बहुत ही बुरा होता है, वीडियो इंड करने से पहले, guys sales तो लाइफ है, इन sales पर, free cashback earn करो, cash करो से, cash करो आपको shopping करने के, literally free बेसे दे रहा है, cash करो आप अभी description की link से download करो, और बहुत सारे बेसे बचाओ और कमाओ भी, description की link से 25 रुपेज एक्स्ट्रा cashback मिलेगा, it's a great chance, don't forget to participate in the giveaway, अगर आपको ये वीडियो अचलागा, तो please इस वीडियो को like कर द अगरे तब, तो please इस चैनल को subscribe कर दीजे, और bell notification icon दबारे में मत भूले है, हम फिर से मिलेंगे और एक नए मूवी के साथ, तब तक लिए thank you, और आप अपने आपका खैल रखे,